ये बहुत जरूरी है कि हर चीज और हर व्यक्ति आपको आशिरवाद दे जब आप जमीन पर चलें तो धर्ती आपको आशिरवाद दे ये प्राणी विक्सित हो क्योंकि आपको हर चीज की जरूरत होगी अगर आप अपने अंतिम शिकर तक पहुँचना चाहते हैं जीने का एक तरीका मौजूद है यही साधना है, साधना इसी के बारे में है इतना ज्यादा तालमेल में होना चाहे वो एक जानवर हो या पक्षी या पेड या घास का तिनका हो वो सभी खुद ही आप से निकटता महसूस करें आपकी तरफ से नहीं और वो आपके लिए जो बेहतरीन हो सके वो करें कुछ लोग कहेंगे ये बकवास है, ऐसा कोई विज्ञान नहीं है वो सोचते हैं कि विज्ञान प्रयोकशाला में होता है विज्ञान सृष्टी में हो रहा है आपने बस कुछ चीज़ें देखी है किसी ने सब कुछ नहीं देखा आपने कुछी चीज़ों पर ध्यान दिया है और आप उसे विज्ञान कहते हैं लेकिन ये हो रहा है जीवन घटित हो रहा है प्रयोकशाला में नहीं दुनिया में, ब्रह्मांड में तो एक मददगार माहौल बनाना ही इस संस्कृती का मुख्य उद्देश था हमेशा कि एक आध्यात्मिक व्यक्ती का मतलब होता था कि उसे इस संस्कृती में तुरंत मदद मिलती थी जैसे आपने ध्यान लिंग मंदिर में कुछ पैनल देखें आपने तमिल नाडू के संतों और सिद्ध लोगों के पैनल देखें उन में से एक यही दिखाता है अगर किसी में आध्यात्मिक होने का कोई लक्षन है तो भले ही वो आपको मारना चाहें आप खुद को नहीं बचाएंगे उस हद तक यहां तक कि अगर लोगों के पास अपने ये अपने बच्चों के लिए भोजन नहीं होता था और वो किसी को आध्यात्मिक मार्क पर देखते थे तो पहले उसे भोजन देते थे क्योंकि उन्हें लगता था कि वो अपने जीवन का हम से बहतर इस्तिमाल कर रहा है हमें अपनी संस्कृती में ऐसा माहौल बनाना होगा ऐसा नहीं है कि आज हम जाकर भोजन के लिए लोगों पर निर्भर रहने लगें हम दूसरे तरीकों से चीजें कर सकते हैं हमें यहीं चाहिए कि हम जिस हवा में सास लेते हैं जो पानी हम पीते हैं जो खाना हम खाते हैं और धर्ती का हर दूसरा इंसान और हर दूसरा जीव जो हर पल किसी तरह से हमारे जीवन में मदद कर रहा है उनके प्रती हमारे अंदर आभार की भावना आनी चाहिए हलो, आप जिन्दा नहीं रह सकते थे, आप अपनी मूर्खता पून बुद्धिमत्ता के कारण जिन्दा नहीं हैं, आप इसलिए जिन्दा हैं, क्योंकि ये सारी चीजें हर समय आपके लिए काम कर रही हैं, तो साधना का एक मैतुपून हिस्सा ये है, कि आप कुछ नहीं जै हो जाता है, तो आपकी उपस्थिती बहुत बढ़ी हो जाती है, और दुनिया में हमें इसी की जरूरत है, हमें ऐसे लोग चाहिए, जिनकी मौजूद की बढ़ी हो, ऐसे लोग नहीं जिनकी शक्सियत बढ़ी हो, और कोई भी उन्हें सेहन नहीं कर पाए, तानशाह, पिता के रूप में हैं, वो शिक्षकों के रूप में हैं, वो हर जगा मौजूद हैं। विकास के लिए एक महत्वपून चीज ये है, विकास को इस तरह मत समझिये, विकास का मतलब बारी खवा की तरह हो जाना है, ताकि आपकी उपस्थिती प्रबल हो, पर आपका व्यक्तित्व कुछ नहीं की तरह हो, ताकि आप हर चीज में फिट हो जाएं, ये बहुत प्रबून है, लचीलापन, सिर्फ शरीर नहीं, शरीरिक लचीलापन ही नहीं, एक जीवन के रूप में आपको लचीला होना होगा, अगर आप दुनिया में कुछ करना चाहते हैं, तो आपको किसी भी स्थिती में फिट होकर उसे बदलना आना चाहिए, अगर आप उसमें फिट नहीं होते हैं, तो आप बदल नहीं सकते, यही बात है.